यहाँ पे हमें दिया गया है कि एक लेंथ जिसकी लेंथ है 180 मीटर और विड्थ है 5 मीटर, इसको पक्का किया जाना है ईंटों से, जिनकी लेंथ है यहाँ पे 20 सेंटीमीटर और ब्रेथ है 15 सेंटीमीटर। तो हमको यहाँ पे जितनी नंबर ऑफ bricks की रिक्वायरमेंट होती है उनका फाइंड आउट करना है कॉस्ट। अगर यहाँ पर 1000 ईंट का जो कॉस्ट है वो पड़ता है रुपीज 750, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले तो निकालेंगे नंबर ऑफ bricks, उसके बाद जितनी नंबर ऑफ bricks आएंगी यहाँ पे उनका कॉस्ट निकाल लेंगे, ठीक है ना, यूनिटरी मेथड का यूज करके। तो नंबर ऑफ bricks कैसे निकालेंगे, नंबर ऑफ bricks निकालेंगे हम जो यहाँ पे ये लेन है इसके एरिया को डिवाइड कर देंगे ब्रिक के एरिया से एक के, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ bricks आ जाएंगी, फिर हम यहाँ पे उनकी कॉस्ट निकाल लेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैंने लेन और ब्रिक अलग अलग राइट किए हैं जिससे कि उनकी मैं डायमेंशंस राइट कर सकूं। तो जो यहाँ पे ब्रिक के डायमेंशंस हैं वो दी गई हैं, लेंथ यहाँ पे है उसकी 20 सेंटीमीटर और ब्रेथ है 15 सेंटीमीटर। अभी मैं यहाँ पे लेंथ के जो डायमेंशंस हैं उनको राइट कर लेता हूँ। तो लेंथ है यहाँ पे 180 मीटर, जिसको मैं क्या करूंगा सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लूंगा, ठीक है। दो चीजें कर सकते हैं, या तो आप इसको सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट कर लें या फिर इसको मीटर से सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लें, ये ऑलरेडी सेंटीमीटर में है ही, ठीक है। क्यों करते हैं इसको ऐसे, क्योंकि हमको यहाँ पे डिवाइड करना होगा तो ये चीजें होनी चाहिए किसमें, सेम यूनिट में। तो अभी मैं इसको सेंटीमीटर में बदल लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पे है 180 मीटर और एक मीटर में होते हैं 100 सेंटीमीटर। तो इस मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए मैं कर दूंगा मल्टीप्लाई बाई 100, तो ये हो जाएगा सेंटीमीटर में। तो अभी मल्टीप्लाई कर लें इसका, तो ये हो जाएगा 180 और इसके पीछे दो जीरो और, तो ये आ जाएगा सेंटीमीटर, ठीक है। ब्रेथ निकाल लें इसकी, तो ब्रेथ यहाँ पे क्या दी गई है इसकी, ये दी गई है 5 मीटर। तो अभी इसको सेंटीमीटर में बदल लें तो सेंटीमीटर कितना हो जाएगा, 5 मल्टीप्लाई 100, ये हो जाएगा 500 सेंटीमीटर, ठीक है ना। अब यहाँ पे इसका एरिया निकाल लेते हैं, तो एरिया क्या आ जाएगा, तो एरिया देखिए क्या हो जाएगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ। तो लेंथ कितना है, ये है one eight triple zero and multiply ये 500, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर। मैं इसको मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूँ, इतना ही छोड़ देता हूँ जिससे कि मुझे आगे जाके कैलकुलेशन में आसानी हो। इसका एरिया और निकाल लेते हैं, ठीक है ना, ब्रिक का। तो ब्रिक का एरिया कैसा आएगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, जो कि आएगा हमारे पास 20 मल्टीप्लाई 15 सेंटीमीटर स्क्वायर। अभी क्या करते हैं, नंबर ऑफ टाइल्स निकालते हैं। तो नंबर ऑफ टाइल्स, तो ये क्या होगा, ये होगा हमारे पास जो लेन का एरिया है इसको डिवाइड कर देंगे ब्रिक के एरिया से। मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ area of lane, area of lane divide by area of brick, ठीक है। तो राइट कर लेते हैं यहाँ पे लेन के एरिया को one eight triple zero and multiply five hundred, divide कर देते हैं ब्रिक के एरिया से, तो ये 20 मल्टीप्लाई 15। तो कट करते हैं इसको यहाँ पे, देखिए जीरो से जाएगा जीरो पे एंड इससे कट करते हैं तो ये टू नाइन जा एटीन, ठीक है ना, ये डबल जीरो, तो 900 आ गया। 15 से कट करते हैं, फिफ्टीन सिक्स जा नाइन्टी, तो ये आ गया सिक्सटी। सिक्सटी और 500 का जो मल्टीप्लाई वो कितना आएगा हमारे पास, ये आएगा सिक्स फाइव जा थर्टी, ठीक है। एंड यहाँ पे एक दो तीन जीरो और है, तो ये आ गया थर्टी थाउजेंड bricks आ गया, ठीक है। कितना आ गया, अच्छा टाइल्स नहीं है यहाँ पे, हमारा क्या था, bricks था, तो bricks लिखेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। तो नंबर ऑफ bricks कितना आ गया, थर्टी थाउजेंड। अब यहाँ पे कॉस्ट राइट करते हैं इसकी, तो कॉस्ट ऑफ वन थाउजेंड bricks, तो वन थाउजेंड bricks का जो कॉस्ट है वो कितना दिया गया है यहाँ पे, ये दिया गया है rupees seven hundred fifty. Unitary method का यूज करेंगे तो वन ब्रिक का निकालेंगे यहाँ पे, ये आएगा seven fifty upon one thousand. निकालना किसका है मुझे, थर्टी थाउजेंड का निकालना है, ठीक है। तो मैं राइट करूंगा सेवन फिफ्टी अपॉन के ये one thousand and multiply by thirty thousand, तो ये तीन जीरो से जाएगा तीन जीरो, ठीक है। अब आ गया सेवन फिफ्टी मल्टीप्लाई थर्टी, तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं इसको, तो यहाँ पे थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और वन ट्वेंटी टू, एक और दो, ये दो जीरो आ जाएंगी। तो इन टाइल्स, इन bricks को लगाने का जो कॉस्ट है वो आएगा हमारे पास कितना, twenty two thousand five hundred rupees.